हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका टारगेट 2022 के सेशन में। चलिए कंटिन्यू रख लेते हैं, देख लेते हैं क्या क्या क्वेश्चन न्यूज़ में आए हुए हैं और जिसको हम लोग अपने सिलेबस से भी रिलेट कर सकते हैं। क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन के रिलेटेड न्यूज़ था। Now crop diversification ये ऑफकोर्स Geography Optional के पेपर टू में एग्रीकल्चर जो टॉपिक है ना, उसके बहुत सारे एस्पेक्ट से आप जोड़ सकते हैं। Agriculture intensity, agriculture productivity, cropping pattern, क्योंकि अल्टीमेटली क्रॉप डाइवर्सिटी डाइवर्सिफिकेशन के बारे में पूछा हुआ है, राइट। तो चलो उसके बारे में तो डिस्कस करेंगे ही इस न्यूज़ में क्या था, है ना। एज सच अगर हम लोग देखें ना दोस्तों, तो इसको economic geography and models theories and law से भी आप कनेक्ट कर सकते हो। इकोनॉमिक Geography बोले तो इकोनॉमिक Geography में world agriculture and typology of agriculture regions है, है ना। अब ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे हम लोगों ने विटसली क्लासिफिकेशन पढ़ा हुआ है। एक्चुअली में अगर देख लीजिएगा ना, अभी तक पास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर्स आप उठा लीजिए, विटसली क्लासिफिकेशन के ऊपर ही सारे क्वेश्चंस पूछे हुए हैं। और विटसली क्लासिफिकेशन के जब भी मैं बात करता हूं तो आपको पता होना चाहिए दैट पांच क्राइटेरिया उन्होंने एम्प्लॉय किया था जिससे वो दुनिया के एग्रीकल्चरल रीजन्स को डिमार्केट कर सके। क्या क्या क्राइटेरिया थे बताओ तो? एक था क्रॉप एंड लाइवस्टॉक कॉम्बिनेशन, दूसरा था आपका intensity of land use, process of market of farm produce कैसे होता है, उसके बाद था डिग्री ऑफ मैकेनाइजेशन, और था types and association of buildings and other structures जो क्या एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, ठीक है। तो वो पांच थे, जिसमें सबसे पहला जो हम लोगों ने डिस्कस किया ना दोस्तों, क्रॉप एंड लाइवस्टॉक कॉम्बिनेशन, उसको देखो मैं क्या बोल रहा हूं, मैं ये नहीं बोल रहा हूं दैट हाँ आप सिंपली लिखिए दैट हाँ वो जो उसने क्या क्या बोला था और उसको एक्सप्लेन कर दिए, नहीं, मैं यह बोल रहा हूं दैट क्योंकि यह टॉपिक ही डील कर रहा है विथ क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन, तो आप एज अ फोडर पॉइंट देखो, यही ना बोलता हूं that answer writing की भी एक कला होती है। कभी भी अगर आप Geography Optional के आंसर राइटिंग लिख रहे हो ना, उसकी भी कला होती है। आप अगर उसमें पॉइंट यूज कर रहे हो तो मेक श्योर that हाँ economic geography is typology of agriculture में विटसले जो क्लासिफिकेशन था उसका आप एक एस्पेक्ट जरूर दिखा सकते हो दैट हाँ विटसले ने भी विटसले ने भी जो बहुत सारे क्राइटेरिया डिमार्केट किए थे ना एग्रीकल्चर रीजन्स को डिमार्केट करने के लिए, उसमें एक था क्रॉप एंड लाइवस्टॉक कॉम्बिनेशन। और वो क्या हुआ, देखो जब भी अपन क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन बोलते हैं, है ना, एग्रीकल्चर अल्टीमेटली मेन एम क्या होता है, एग्रीकल्चर इंटेंसिटी को बढ़ाना, राइट, इनके प्रोडक्टिविटी को बढ़ाना। एग्रीकल्चर की जब भी हम बात करते हैं तो सिर्फ वहां पे क्रॉप ही नहीं आते हैं, वहां पे लाइव स्टॉक्स भी आते हैं, ठीक है। तो ये तो एक अलग फैक्टर हो गया। दूसरा, मॉडल्स थ्योरीज एंड लॉ से von Thunen's model of agriculture, और इसका एक एस्पेक्ट जरूर मैं डिस्कस करूंगा इसमें, don't worry, right. But overall हाँ यही एस्पेक्ट है। वो एस्पेक्ट क्या है, वॉन थ्यूनन जो थ्योरी आपने पढ़ा था दोस्तों, उसमें हम लोगों ने जब डिस्कस किया था that von थ्यू, मतलब इसका सिग्निफिकेंस अगर देखिएगा ना तो एक बहुत बड़ा सिग्निफिकेंस था दैट जितने भी वॉन थ्यूनन्स में जो थ्योरी दिए गए थे उसका ड्रॉबैक जो था ना, उससे एक नया थ्योरी का आगमन हुआ था, उसको हम लोग कहते हैं गेम थ्योरी।
गेम थ्योरी क्या बोलता है दैट कोई भी अगर किसान, जैसे देखो इस वॉन थ्यूनेन थ्योरी मॉडल में क्या बोला दिया था, दैट कंसेंट्रिक लेवल में जैसे आप मेन सिटी सेंटर से बाहर जाते रहिएगा तो हाँ एग्रीकल्चर इंटेंसिटी जो है वो चेंज होता रहता है, राइट। बट यहाँ पे स्पेसिफिकली क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन के बारे में बात नहीं किया गया था एज सच, राइट। और वही क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन को बेसिकली कंसर्ट किया गया था इस गेम थ्योरी के द्वारा, जिसमें बोला गया था दैट अगर किसानों को डिसीजन मेकिंग प्रॉपर करना है एट इंडिविजुअल लेवल तो मेक श्योर करना पड़ेगा दैट जैसे अगर पहले क्या, क्या होता था, किसान एक सोचो फील्ड में एक ही, अ, फसल उगा देते थे, राइट। बट आप एक फसल ना उगा के आप वहां पे चार फसल उगाइए, ठीक है। अब देखो यहाँ पे एक दो तीन चार, पहले सोचो यही कि, एक नंबर वाला क्रॉप ही अगर आप पूरा खेत में उगाओगे ना तो क्या होगा that there is high probability that by chance अगर कोई क्लाइमेटिक डिजास्टर आ गया and if this crop is highly susceptible to that climatic disaster, right, तो पूरा क्रॉप बर्बाद हो जाएगा, है ना। बट वही चीज अगर आप एक दो तीन चार अलग अलग वैरायटीज ऑफ क्रॉप्स लगा रहे हो तो उससे क्या होगा दैट हाँ आपकी जो ये रिस्क है बहुत हद तक घट जाता है। समझ रहे हो बात, है ना। वही चीज ना, जैसे बोलता नहीं है that don't put all the eggs in same basket. कभी भी अगर आप देखोगे आपके मम्मी पापा से पूछना, आप लोग वो जो इन्वेस्ट करते हैं ना, कोई एक ही फिक्स डिपॉजिट में ही इन्वेस्ट नहीं करते हैं, या फिर म्यूचुअल फंड में ही इन्वेस्ट नहीं करते हैं, या फिर सिर्फ और सिर्फ शेयर में ही इन्वेस्ट नहीं करते हैं, या फिर सिर्फ और सिर्फ बिटकॉइंस में इन्वेस्ट नहीं करते हैं। अलग अलग रीजन में थोड़ा थोड़ा इन्वेस्टमेंट करके हमें रखना चाहिए, जिससे हम अपने बास्केट्स को डाइवर्सिफाई कर सके। समझ रहे हो बात? तो ये चीज है जो क्या वॉन थ्यूनेन्स थ्योरी से भी हम लोग एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। नाउ क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन की जब भी बात हो दोस्तों, तो क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन मतलब एक देखो ऐसा सिचुएशन होता है जहां पर हमें मोनोक्रॉपिंग करते हैं, राइट। मोनोक्रॉपिंग मतलब एक ही क्रॉप जो है, जैसे कि मैंने पहले बोला ना दैट एक ही खे, एक खेती में अगर एक ही पूरा क्रॉप अगर उगा, दैट इज कॉल्ड मोनोक्रॉपिंग। एक हुआ mixed cropping, that is what called crop diversification. क्योंकि मिक्स्ड क्रॉपिंग में जो है क्या होता है ना, हम एक ही एग्रीकल्चर पैच ऑफ लैंड में एक फसल भी उगा रहे हैं, दूसरा भी फसल उगा रहे हैं, तीसरा फसल उगा रहे हैं, चौथा, पांचवा, ठीक है, मतलब बहुत सारे कॉम्बिनेशंस में हम उगाया जाता है, राइट। और एक है एग्रीकल्चर डाइवर्सिफिकेशन का एक बहुत अच्छा एग्जांपल है, वो है mixed crop plus livestock, ठीक है। तो वो एग्रीकल्चर डाइवर्सिटी को सिग्निफाई करता है। बट हाँ, क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन की जब भी बात करें तो मेक श्योर हमें करना पड़ेगा मिक्स्ड क्रॉपिंग हम यहाँ पर अप्रोच जो है यह फॉलो करते हैं। समझ रहे हो बात? अच्छा, कुछ कुछ जो आर्टिकल में, अ, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए गए थे जो कि मैंने सोचा चल भाई आपके फोल्डर पॉइंट्स भी या फिर आपके नोट्स में वैल्यू एडिशन आ सकते हैं, उनको मैं इंक्लूड कर रहा हूं।
ये, ये दिया हुआ था दैट क्या जरूरी क्या पड़ गया भैया क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन का। एक तो देखो एडवर्सरीज और क्लाइमेटिक वैगरीज, दैट इज देखो बहुत सारे ऐसे रीजन्स हैं जहां पर रेनफॉल जो है वो कोई मतलब इरेटिक है, मतलब एक सीजन में कुछ हुआ रेनफॉल, अलग सीजन बिल्कुल अलग हो जाता है, बिल्कुल श्योर शॉट नहीं है। बहुत समय hail, stone hails, that is वो, आ, आसमान से जो गोले निकल, आ, मतलब, आ, बर्फ के गोले गिरते हैं, है ना, उससे क्रॉप बर्बाद हो जाता है। कभी कभी ड्रॉट आ जाता है, कभी कभी फ्लड, मतलब अलग अलग इंडिया इतना बड़ा है ना, अलग अलग रीजन में अलग अलग चीजें होती है, ठीक है। बहुत समय हम देखते हैं ऑर्गेनिक मैटर जो है सॉइल में वो डिफिसिट होता है, है ना। बहुत समय क्या होता है दैट, uh, यूथ जो है, मतलब क्या होता है ना दैट मंत्री का बेटा मंत्री बनना चाहता है, बॉलीवुड स्टार का बेटा बॉलीवुड स्टार बनना चाहता है, बट वो किसान का बेटा किसान नहीं बनना चाहता है, ठीक है। तो वही है, यूथ जो है एग्रीकल्चर से दूर जाने लगे। तो अगेन जब तक उनको क्यों, उनको पता ही नहीं है क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन के बारे में, बट अगर हम उनके, उनको हम लोग बताएं क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन के बारे में, राइट, और उन्हें पता चले दैट नहीं भाई हम जो अपने फोर फादर्स के ट्रेडिशंस को आगे बढ़ा सकते हैं by employing ourselves to these agriculture work, then बहुत कुछ चीजें चेंजेस भी हो सकती है। समझ रहे हो बात? ये सब चीजें हैं जो कि आपको लिखना चाहिए। ओके, नेक्स्ट जो न्यूज है दोस्तों वह है इंडिया के डेयरी और लाइव स्टॉक फार्मिंग। अब ये भी अगेन एग्रीकल्चर एस्पेक्ट से ही हम लोगों ने लिया है, और यहाँ पे देखो क्लियरली लिखा हुआ है white revolution and livestock resources के बारे में क्लियरली दिया हुआ है ना, है ना। तो इसीलिए हम इसको पढ़ रहे हैं। और वैसे हमें क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन की जब भी बात करें ना, तो वो मेजर जो डाइवर्सिफिकेशन बहुत ज़्यादा जरूरी है वो ड्राई फार्मिंग वाले रीजन में जरूरी है। लेकिन जो मैं पिछला वाला डिस्कस कर रहा हूँ, देखो वही ना बोल रहा हूँ, सब कुछ सब समय दिमाग में नहीं आ जाता है, बट कभी-कभी टॉपिक दिखने से ना अचानक से दिमाग में स्ट्राइक कर जाता है। क्यों? क्योंकि देखो ड्राई फार्मिंग वाले रीजन में जो है रेनफॉल रिस्पेक्टिवली कम होता है, ठीक है। तो अगेन रिस्पेक्टिवली अगर रेनफॉल कम होगा तो बहुत समय ऐसा भी सीजन आता है जब ड्रॉट आ जाता है, तब क्या करेगा? तब तो उन लोग को अपने कैटल से ही, कैटल का दूध ही बेचना पड़ेगा या फिर कैटल्स को बेचकर ही खाना पड़ेगा ना यार, है ना। तो ये चीजें होती है, I mean dry farming any region में। एनीवेज यहाँ पर देख लेते दोस्तों इंडिया के डेयरी और लाइव स्टॉक फार्मर्स के कंडीशंस के बारे में जो क्या इस न्यूज में दी गई थी। बट एक चीज मैं जरूर बता देना चाहता हूं दोस्तों, जैसे बोला है ना that it is a single large, मतलब डेयरी सेक्टर अगर देख लीजिएगा, लाइव स्टॉक सेक्टर हमारे देश में, ये फोर्डर पॉइंट से आप ऑफ कोर्स आप अपने नोट्स में उतार सकते हैं। दैट इज ये सिंगल लार्जेस्ट एग्री कमोडिटी है इंडिया का। इनफैक्ट इंडिया का ही नहीं, ये दुनिया का भी हम इंडिया में परचम लहरा सकते थे, बट क्या है ना दैट वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशंस के रूल्स के अंडर जो है हम लोग प्रतिबद्ध है, क्योंकि उसमें क्या है ना दैट बहुत समय यूरोपियन कंट्रीज जैसे इंडिया, उन्होंने इंडिया के डेयरी सेक्टर में रेस्ट्रिक्शंस लगा के रखे हैं, है ना। तो क्यों? क्योंकि शायद कुछ प्रॉब्लम्स है, मतलब हमारे दूध के क्वालिटी में ऐसा उन्हें लगता है, है ना, इसीलिए हमारे डेयरी प्रोडक्ट्स जो है वहां पर नहीं जाके बिकते हैं, समझ लो। बट स्टिल अगर हमारे देश के अंदर ही देखोगे तो ये डेयरी सेक्टर जो है बहुत ही बड़ा है, जो क्या कंट्रीब्यूट करता है around five percent of the national economy, है ना, और एम्प्लॉय करता है around eighty million dairy farmers directly. सोच रहे हो, directly changing the dietary preferences and rising the urbanisation in India. हाँ देखो, अब देखो क्या होना है ना, इंडिया में अर्बनाइजेशन बढ़ रही है, आपको पता होना चाहिए, है ना। आपको भी पता होना चाहिए दैट बहुत समय देखोगे किसी का बच्चे होते हैं, आपके भैया भाभी इस टाइप के अगर बच्चे होंगे, उनके बच्चे अगर होंगे ना, तो वो लोग इनिशियल, जब देखो इनिशियल फेज में तो ऑफकोर्स माँ का दूध, उसके बाद वाला फेज जो आता है तब आता है गाय वाला दूध, है ना। और वो भी गाय वाला दूध ना, वो लोग सोचते हैं दैट एकदम प्योर वाला दूध मिले, मिलावट वाला दूध नहीं मिले, ठीक है। तो these are the things which are, I mean ये डाइटरी प्रेफरेंसेस ही ना बोलोगे यार, क्योंकि प्योर दूध प्योर दूध ही होता है, मिलावट वाला दूध मिलावट वाला दूध ही होता है, राइट। और बच्चों को पैकेट वाला दूध पिलाया नहीं जा सकता, समझ रहे हो बात। तो इसीलिए you know कहीं ना कहीं ये सेक्टर ऐसा है जो नो डाउट इवॉल्व तो बहुत हद तक हुआ ही है, और भी इसका बहुत ही बड़ा पोटेंशियल है। अगर आप देख लोगे हमारे जो ब्रीड है लोकल, मतलब हमारे जो देसी ब्रीड्स है, है ना, उनके साउथ इंडिया में बहुत सारे हैं इनफैक्ट, उनके दूध जो है ना बहुत ज़्यादा डिमांड में होता है। क्यों? क्योंकि वो जो वो जो ब्रीड्स है एक तो बहुत कम अमाउंट में देश में बचे हुए हैं, है ना, और रिस्पेक्टिवली वही होता है ना दैट डिमांड सप्लाई, अगर सप्लाई बहुत कम है तो ऑब्वियस सा बात है डिमांड ज़्यादा हो जाएगा, समझ रहे हो। कहीं ना कहीं इकोनॉमिक्स भी करंट एडेड है, ठीक है। तो ये सब पॉइंट ज़रूर लिख देना। अच्छा, कुछ कुछ चीज़ें थे जो इस बजट में हमारे डेयरी सेक्टर के रिलेटेड क्या क्या इनिशिएटिव्स लिए गए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा दोस्तों आपके लिए। पहला है, आप लिख सकते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट किया गया अंडर वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम। आपको पता है ना वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम क्या है? हमारे जो नॉर्दर्न बॉर्डर्स है स्पेसिफिकली एडजॉइनिंग चाइना, उन उस बॉर्डर्स के रीजन्स के विलेजेस को जो है वहां पर सोशल और इंफ्रास्ट्रक्चर इंप्रूवमेंट हमें इंश्योर करना है ज़्यादा। अच्छा, अगर ये सब ज़्यादा करेंगे तो ऑब्वियस सब बात है उनकी कनेक्टिविटी भी मेन स्ट्रीम रीजन से ज़्यादा होएगी, है ना। इससे क्या होगा दैट वो गांव के लोग जो है उनके गांव को छोड़कर you know हमारे मतलब दूसरे राज्यों में नहीं शिफ्ट करेंगे, है ना, गांव में ही रहेंगे तो धीरे धीरे गांव का पॉपुलेशन बढ़ेगा। इससे क्या हो रहा है दैट बॉर्डर के उस पार चाइना अपना पॉपुलेशन बढ़ा रहा है, लेकिन गांव के आजू बाजू, ठीक है, बट हमारे गांव के लोग जो है भाग के दूसरे दूसरे पार्ट ऑफ इंडिया में चले जा रहे हैं, ठीक है। तो अगर इस vibrant project, vibrant village programme का जो इनिशिएटिव ही यही है, मेन एम ही यही है दैट इन विलेजेस में जो है सोशल और फाइनेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर को और भी तगड़ा की जाए, ठीक है। नेक्स्ट अब जो स्टेप लिया गया है बजट 2023 में डेयरी सेक्टर को इंप्रूव करने के लिए, वो है alternate minimum tax. Alternate minimum tax क्या होता है? जस्ट सोचो आपको, आपके फर्म को एक मिनिमम तो टैक्स लगता ही है, ठीक है, मतलब कुछ भी हो जाए, आप कितना भी पैसा बचा लो, बट एक मिनिमम टैक्स सरकार लेगी, उसी को ऑल्टरनेट मिनिमम टैक्स कहते हैं, है ना। तो अब ज़्यादा भीतर में नहीं घुसना अभी फिलहाल के लिए आपको, बट हाँ आपको ये जानना है डेयरी सेक्टर के लिए बेसिकली कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ के लिए जो है सरकार ने इसको ऑल्टरनेटिव मिनिमम टैक्स को जो घटा दिया है पंद्रह अठारह पॉइंट पाँच परसेंट से पंद्रह परसेंट, मतलब सोच रहे हो तीन पॉइंट पाँच परसेंट इन्होंने घटा दिया है, विच इज ह्यूज अगेन, ठीक है। ऑफकोर्स इससे एक मॉरल बूस्ट तो जरूर मिलेगा इस सेक्टर को।
सेंटर सेक्टर स्कीम के अंडर जो एलोकेशंस है केंद्र सरकार की, सेंटर देखो दो सेक्टर स्कीम्स होती है, एक सेंटर सेक्टर स्कीम और एक होता है central sponsored scheme. Central sponsored scheme में जो है जैसे नॉर्मल राज्यों में क्या होता है दैट सेंटर फिफ्टी फिफ्टी देती है और कुछ स्पेशल राज्यों में सेंटर नाइन्टी टू टेन रेशियोज में देती है, बट सेंटर सेक्टर स्कीम में जो है पूरा सर, पूरा सर, पर, सर, पैसा जो है सरकारी देती है, ठीक है। तो सरकार ने एलोकेशंस को जो है इनहांस कर दिया अंडर राष्ट्रीय Gokul mission, national programme for dairy development के लिए। साथ ही साथ अलग जो इनिशिएटिव्स लिए गए वो है allocations for livestock health and control disease. Almost sixty percent enhancement किया गया एलोकेशन में for livestock health and disease control programmes throughout India, ठीक है। तो ये सब एक्टिविटीज है और साथ ही साथ कुछ कुछ स्कीम्स भी मैंने लिख दिया दोस्तों। अगेन आपके फोल्डर या फिर आपके नोट्स एडिशन को अगर ये कैसे भी मदद करे, <laughs> I would be very much happy, right. Please go through this and, uh, please write these schemes at your note copy as well, right. So this was all about the discussion for today's discussion. हम मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Bye bye, take care.